Oui, ça me gêne.
Pas me dire ce que je collectionne de toi, c'est moi qui...
आज की ये जो कहानी है इसका जो राइटर होगा ना, उसने जब इस कहानी को लिखा होगा तो जो माल फूक के लिखा होगा ना वो इस पृथ्वी का हो ही नहीं सकता, क्योंकि पृथ्वी में ऐसा कोई माल उपलब्ध ही नहीं है जो दिमाग के इस कदर लोले लगा दे। भाई साहब क्या ही बवासीर लिखा है ये तो मैं बताऊंगा ही, पहले शॉर्ट में सुन लो। आज की इस कहानी में आप पांच ऐसे लोगों को देखने वाले हो जिसमें एक भाई और बहन भी होते हैं, जिनका रिश्ता क्या कहलाता है ये सोचते सोचते मेरा भी सर फट चुका है, क्योंकि ये पांचों एक दूसरे को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। इवन भाई भी अपनी बहन की चटकाता है और इन लोगों को देता है चटकाने के लिए। न केवल इतना ही, ये एक दूसरे के साथ नंगे घूमते रहते हैं और न जाने क्या क्या ऐसी औड़म बौड़म हरकतें करते हैं जो एक नॉर्मल इंसान तो सोच भी नहीं सकता। तो ये सब कुछ कैसे कैसे कहाँ कहाँ क्यों क्यों कितनी कितनी बार किस किस के साथ और हाँ किस किस पोजीशन में होता है, गुरु यही हम आज की इस कहानी में देखने वाले हैं। कहानी स्टार्ट होती है और हमें लूसी दिखाई जाती है। इसके साथ हम उसके साथ चार लड़कों को भी देख पाते हैं, जिनमें से एक उसका भाई भी होता है। लूसी बताती है कि जब हम सभी लोग छह साल के हुआ करते थे तब से हम एक दूसरे के साथ में हैं और हम लोगों ने साथ मिलकर ऐसी ऐसी चीजें की हैं जिनके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। छह साल की उम्र से ही हम लोग गंदे नशे कर रहे हैं, गंदे गंदे फिल्में देख रहे हैं और आठ साल की उम्र से तो हम गंदे गंदे काम भी करने लगे हैं। मेरा भाई भी मेरे साथ वो सब कुछ करता है और मुझे अपने दोस्तों को देता है ताकि वो भी मेरे मजे ले सकें और मुझे भी उन सभी के साथ करने में बहुत मजा आता है और ऐसे करके हम लोग अक्सर एक दूसरे के साथ मजे करते रहते हैं। लूसी कहती है कि मेरे भाई के फ्रेंड इतने नॉटी होते हैं कि वो कभी भी मेरी लेने लग जाते हैं, उन्हें जगह से या सिचुएशन से फर्क नहीं पड़ता, वो बस मुझे पलटा कर बजाने लग जाते हैं। और कभी कभी तो ऐसा होता है कि पांचों के पांचों एक साथ लेने लग जाते हैं। यहीं पर हम एक और छठवें बंदे को भी देख पाते हैं जिसका नाम पॉल होता है। हालांकि वो पांचों लोग उसके बारे में कुछ नहीं जानते हैं, पर लूसी को पता है कि पॉल भी उसकी चाटना चाहता है, पर लूसी उसे देती नहीं क्योंकि वो उन पांच लोगों में ही बहुत खुश है। पर पॉल की ये प्यास बुझ नहीं रही है और वो हमेशा ही लूसी का पीछा करता रहता है और इस इंतजार में रहता है कि कभी वो पीछे से लूसी की मार लेगा। अगले सीन में हमें पता चलता है कि ये पांचों लोग मिलकर के एक बैंड चलाते हैं और ये तो फिर भी कम था, पर अगले सीन में जो हमें पता चलता है उससे फटके फ्लावर हो जाती है। जब हम देख पाते हैं लूसी का भाई पियर, जिसे गुज्जिया नहीं बल्कि क्रीम रोल पसंद होता है और वो लौंडों का क्रीम रोल लेने के बदले उनसे पैसे लेता है। पैसे लेकर के वो उन्हें पलटा पलटा करके अपनी देता है और उसका भी वो मजा लेता है। एक दिन पियर और उसके फ्रेंड सेबेस्टियन के बीच लड़ाई हो जाती है और वो दोनों एक दूसरे को गरियाने लग जाते हैं क्योंकि सेबेस्टियन की जो गर्लफ्रेंड थी पियर आज उसे पेल कर आया था।
और उसकी बंदी को पियर की पिलाई इतनी पसंद आ जाती है कि वो सेबेस्टियन की कमड़िया पे लात मार के उसे छोड़ देती है और कहती है जिस दिन तुम्हें पियर की तरह पेलना आ जाए तुम अपना लंदन हिलाते हुए मेरे पास वापस चले आना, वरना तब तक हिला कर ही अपना काम चलाओ। इससे सेबेस्टियन की ऐसी झाड़ियां जली हैं कि वो गुस्से में आकर पियर को गरिया रहा है। दरअसल सेबेस्टियन इस बात से गुस्सा नहीं है कि पियरे ने उसकी बंदी पेल दी, उसकी तो इस बात से फटी पड़ी है कि उसकी बंदी पियरे के साथ एंजॉय कर रही है और कह रही है कि तुम छोटी लुल्ली वाले हो। अगले सीन में हम दोनों भाई पियर और लूसी को देखते हैं जो आपस में एक दूसरे के साथ गंदी वाली बातें कर रहे होते हैं। इस सीन को देख करके हमें समझ में आता है पता नहीं ये लोग कौन सा माल फूकते हैं, क्योंकि इनके पास कोई रिलेशन का सेंस ही नहीं होता है। ये ऐसी ऐसी बातें कर रहे होते हैं जैसे तो शायद दो करने वाले भी आपस में नहीं करते होंगे। अगले सीन में हमें पता चलता है कि ये सब कुछ जो हम देख रहे थे ये पास्ट था और प्रेजेंट सीन में लूसी बहुत ज्यादा बीमार चल रही है क्योंकि उसकी फटी पड़ी है। दरअसल उसका भाई पियर बहुत दिनों से गायब है। वैसे अक्सर वो लॉन्डो का लेने जाता था तो वो एक दो दिन में वापस आ जाता था, पर काफी समय हो गया है पियर घर पर वापस नहीं आया है, इस वजह से लूसी की चोक ले रही है। तभी वो पुलिस स्टेशन में जाकर के कंप्लेंट लिखवा देती है और पुलिस सबसे पहले लूसी के साथ साथ उसके चारों दोस्तों से पियर के बारे में इन्वेस्टिगेशन करने लग जाते हैं। लूसी ने बहुत दिन से पियर का पार्ले जी नहीं खाया था, इस वजह से वो बेचारी बहुत उदास रहने लगी थी। हालांकि उसका भाई कभी भी उसे बिना बताए कहीं नहीं जाता था, अगर वो अपनी भी देने जा रहा होता था तो भी अपनी बहन को बता कर जाता था, पर ये पहली बार ऐसा है कि पियर उसे बिना बताए कहीं गया है, इस वजह से लूसी की झाड़ियां जल रही हैं। कहानी एक बार फिर से पास्ट में शिफ्ट होती है और हम देखते हैं लूसी काल का मंजन कर रही होती है। चूसते चूसते काल उससे पूछता है क्या तुम पियर का भी मंजन चूसती हो, जिस पर लूसी उस पर भड़क जाती है और उससे कहती है कि मैं किसी का भी मंजन चूसूं तुम्हें इस बात से क्या मतलब है, बस तुम मेरी पलटा करके मार रहे हो, तुम्हें इसी बात से खुश रहना चाहिए। यहाँ पर हम काल को देख पाते हैं जो लूसी से प्यार करने लगा था। हालांकि उसे अच्छे से पता होता है कि लूसी की फटके फ्लावर हो चुकी है, पर फिर भी वो उसके फटे हुए फ्लावर को चाटने में इंटरेस्टेड होता है और उसे लाइफ पार्टनर बनाना चाहता है। लेकिन लूसी को इसमें कुछ खास इंटरेस्ट नहीं था, वो लोगों के आगे टांगे फैलाकर ही बहुत खुश थी। सीन एक बार फिर से प्रेजेंट में शिफ्ट होता है और हम लूसी को देखते हैं जो अपने भाई के फ्रेंड्स को धर गरिया रही होती है, क्योंकि उसके भाई के फ्रेंड्स घंटा उसके भाई को ढूंढने में इंटरेस्टेड नहीं थे। वो बस लूसी की ही पलटा कर मारने में लगे रहते थे, इसलिए लूसी उन्हें गरियाने लग जाती है। पर बहन के खुद इतने बेशरम होते हैं तब भी नहीं उठते और लूसी अकेले ही उसे ढूंढने निकल जाती है। हम देख पाते हैं वो चारों फ्रेंड्स दिमाग लगा रहे होते हैं कि पियर चला गया है तो अब लूसी की वो धर के पेल सकते हैं। उधर लूसी को ध्यान आता है कि पॉल हमेशा उनका पीछा किया करता था, तो वो सीधा पॉल के पास चली जाती है और उससे पूछती है कि तुमने मेरे भाई को जरूर देखा होगा क्योंकि तुम तो मेरी सूंघते सूंघते घुमा करते थे। पॉल कहता है कि मुझे तुम्हारे कच्चे बादाम में इंटरेस्टेड था और मैं हमेशा से तुम्हारे कच्चे बादाम चटकाना चाहता था, पर तुम्हारे भाई पियर के कच्चे बादाम में कोई इंटरेस्ट नहीं था, तो मैं उसके पीछे क्यों जाता, मैं तो तुम्हारी टिक्की देखता था, वो चाहे किसी को दे या किसी से पिलवाए, मुझे इससे क्या लेना देना, तुम अपना एड्रेस पूछो मैं बता दूंगा।
उसका मैं क्या जानूं। ये सुनकर के लूसी को गुस्सा आ जाता है और वो उसे गरिया के वहाँ से भाग जाती है। कहानी एक बार फिर से पास्ट में चली जाती है और हम देखते हैं ये पांचों फ्रेंड्स एक साथ बैठे होते हैं। तभी हमें निकोल के बारे में बताया जाता है जिसे भी गुजिया के साथ साथ क्रीम रोल पसंद था और वो अक्सर पियरे का क्रीम रोल लिया करता था। और इस सीन को देख करके हमें समझ में आता है कि शायद पियर और निकोल एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में होते हैं। हालांकि वो लूसी की भी पलटा पलटा कर मारते हैं, लेकिन वो एक दूसरे का भी चूसना चासना पसंद करते थे। लूसी को ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं आती कि अगर कोई उसकी काली चाट रहा है तो बस उसकी ही चाटे, किसी और की ना चाटे। पर वो क्या कर सकती है, बहन के खुद एक दूसरे का चूसने चासने में लगे रहते हैं तो वो उनका कुछ उखाड़ तो सकती नहीं, इसलिए वो उन्हें उनका चाटने पोछने देती है पर उन्हें अपनी भी चटाई करवाने के लिए कहती है। उसी रात हम लूसी और पियर को एक दूसरे की लेते हुए देखते हैं, जहाँ पर लूसी पियर से कहती है कि भैया सिर्फ तुम्हारे कहने पर ही मैं तुम्हारे दोस्तों को अपनी देती हूँ, पर सच कहूँ तो मुझे सच्चा प्यार सिर्फ तुमसे है और मैं सिर्फ तुमसे ही बजवाना चाहती हूँ, पर एक तुम हो कि तुम मेरी गुजिया चाटने के बजाय दूसरों का लोला चूसते हो। पियर उससे कहता है कि मैं निकोल का चाटता पोसा और चकाता जरूर हूँ और उसे अपनी देता भी हूँ, पर मुझे जो मजा तुम्हारी लेने में आता है वो किसी को अपनी देने में नहीं आता। लूसी को ये सुन करके बहुत खुशी होती है और वो उससे मेला बाबू मेला बाबू करने लग जाती है। सीन वापस प्रेजेंट में शिफ्ट होता है और हम देखते हैं काफी समय बीत चुका था, पर स्टिल किसी को भी पियर अभी तक मिला ही नहीं था। तभी एक दिन लूसी को खबर मिलती है कि जंगल में पियर की बॉडी मिली है और किसी ने बहुत बुरी तरह से उसके एल लगाए हैं। इस बात से लूसी बेचारी बहुत टूट जाती है क्योंकि वो सच्चे दिल से जिसको देना चाहती थी अब उसके लेने वाला इस दुनिया में ही नहीं था। सभी की फटके हाथ में आ रखी थी क्योंकि किसी को समझ नहीं आ रहा था कि पियर की ऐसे कौन मार सकता है। इधर लूसी की भी फटी पड़ी थी और वो डिसाइड कर लेती है कि अब वो अपनी काली गुजिया तब तक किसी से नहीं चटवाएगी जब तक वो अपने भाई के एल लगाने वाले को ढूंढ नहीं लेती। दूसरी तरफ पुलिस भी अपने काम में जोरों शोरों से लगी हुई थी, पर घंटा उनसे कुछ उखाड़ नहीं रहा था क्योंकि वो ढूंढ ही नहीं पा रहे थे किसने पियरे के एल लगाए हैं। लूसी को बार बार पोल पर शक हो रहा था, इसलिए वो सीधा पॉल के पास चली जाती है और उसके पास जा करके अपनी गुलाबी गुजिया रख देती है और कहती है कि बाबू इसे चाटो, पर इसके बदले तुम मुझे सच सच बताओ कि मेरे भाई की किसने एल लगाए हैं। वो जानती थी कि पॉल हमेशा उनका पीछा करता है तो उसे पता होगा, पर हम पॉल को देख पाते हैं जो उसके कच्चे बादाम चकाने से ज्यादा उससे प्यार की उम्मीद रखता था। और यहाँ पर जब लूसी उसे अपनी गुलाबी गुफा पेलने के लिए देती है तो वो मना कर देता है और कहता है कि बाबू मुझे जिस्म से नहीं तुम्हारी रूह से प्यार है क्योंकि मैं आशिक का खोदा हूँ। लूसी को ये सुन करके बहुत खुशी होती है और वो उसके सामने अपनी ऊपर वाली आंख से आंसू बहाने लग जाती है और बताती है कि इसकी कितनी फटी पड़ी है। लूसी फिर भी यहाँ पर नहीं रुकती और वो उन सभी लोगों से बात करती है जो कहीं न कहीं पियरे से कनेक्टेड थे और उनसे क्लू निकालने की कोशिश करती है कि कौन हो सकता है जो पियरे के एल लगाएगा। लूसी की फट के हाथ में तो तब आ जाती है जब वो उनके क्लाइंट से मिलती है। भाई साहब पियरे इतने लोगों से बजवाता था इतने लोगों से बजवाता था कि गिनती खत्म ही नहीं हो रही थी, पर उसके जितने भी क्लाइंट्स थे वो पियरे की मारने के बाद बहुत खुश हो जाते थे। तो लूसी को उन पर भी शक नहीं होता कि क्या पता कोई असंतुष्ट रह गया हो, उसने ही पियरे को पेल दिया हो। पर पियरे लोगों को अपनी ऐसी देता था ऐसी देता था कि सभी लोग उससे खुश रहते थे।
लूसी को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर कौन है जिसने पियरे को पेल दिया है। तभी उसे एक पुलिस ऑफिसर ध्यान आता है और वो उसके पास जाकर के गुलाबी गुब्बारा पहना देती है और फिर उसे उसे ठोकने के लिए कहती है। लूसी को लगता है कि उसको ठोकते ठोकते वो सब कुछ बता देगा, पर ऑफिसर को भी घंटा कुछ नहीं पता होता, तो वो उससे क्या ही बताता। लूसी को फालतू में अपनी देनी पड़ गई और वो उखाड़ भी कुछ नहीं पाती, इसलिए रोते रोते अपने घर पर वापस आ जाती है। इधर लूसी की फटी पड़ी होती है क्योंकि दिन बीतने के साथ साथ उसका दुख भी बढ़ता जा रहा था। वो अपने भाई को बहुत मिस कर रही थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर कौन ऐसा बंदा है जिसने उसके भाई के फड़वे लगाए हैं। सीन वापस शिफ्ट होता है फ्लैशबैक में और हम इधर पियरे और निकोल को देख पाते हैं जो एक दूसरे के लिए दे रहे होते हैं। तभी ठुकाई के बाद जब दोनों थक जाते हैं तो आपस में बातें करने लगते हैं और पियरे उसे अपनी स्कीम के बारे में बताता है कि वो किस तरह से लोगों का लोला चूसता है और पैसे कमाता है। इस चीज के बारे में वो निकोल से भी शेयर करता है और कहता है तुम भी इससे पैसे कमा सकते हो, पर निकोल उसे धर गरियाता है, पैसों के लिए तुम झुक के पिलवा सकते हो पर मैं पैसों के लिए पिलवाता नहीं फिरूंगा, बस मुझे अच्छा लगता है इसलिए तुमसे ठुक जाता हूँ, इसका ये मतलब नहीं है कि तुम मुझे तीन सौ रुपए वाली समझ लो। निकोल की ऐसी झामटियां बाहर हो रखी थी कि वो उससे ब्रेकअप ही कर लेता है। इधर उस पुलिस वाले के अंदर की गर्मी शांति नहीं हो रही थी। वो रोज लूसी की पलटा पलटा करके मारता था, पर अब लूसी को समझ में आ गया है कि ये एक नंबर का लोलू इंसान है, इसकी पाइप से पानी तो निकलता नहीं है, सीक्रेट क्या ही निकलेगा, इसलिए वो उसकी गावण पे लात मार के उसे भगा देती है। फिर यहाँ से निकल करके वो उसी जंगल वाली जगह पर पहुंचती है जहाँ पर चारों लोग मिलकर के उसकी खूब ठोकते थे। वो अपने साथ साथ उन तीनों लड़कों को भी बुला लेती है और आज के दिन हम देख पाते हैं जैसी दोस्ती उनकी पहले हुआ करती थी अब वैसी दोस्ती नहीं रह गई है, क्योंकि ये चीज तो लूसी को भी समझ में आ रही है ये चारों लोग उसकी सिर्फ पेलना चाहते हैं, उसके भाई को ढूंढने में इन्हें घंटा इंटरेस्ट नहीं है। पर फिर भी लूसी उन्हें बताती है कि उसका पेट भटूरा बनने वाला है। अब ये सुनकर सभी के फटके हाथ में आ जाती है क्योंकि सभी ने अपना अपना दही उसकी कढ़ाई में डाला था, पर ये नहीं पता है कि किसका दही असर किया है और उसका पेट फूल गया है। लूसी को पता होता है कि इन सभी में सबसे तूतिया इंसान कार्ल है, क्योंकि वो जानता है कि लूसी इन सभी लौंडों से ठुकती है, पर फिर भी वो उससे प्यार करता है, इसलिए वो सारा एलिगेशन कार्ल पर डाल देती है कि बाबू ये तुम्हारे ही दही का नतीजा है। पर इधर हम कार्ल को देखते हैं जो बहन का लोला इस बात को सच मान लेता है और खुश भी हो जाता है कि सच में उसकी ठुकाई का ही नतीजा होगा। कार्ल उसको और उसके बच्चे को एक्सेप्ट करने को तैयार हो जाता है और इस तरह से उनकी दोस्ती एक बार फिर से मजबूत हो जाती है। इस बीच लूसी पॉल से भी मिल रही थी और इस बीच उसे समझ में आता है कि पॉल को वो एक नंबर का मुट्ठल समझती थी, पर ऐसा नहीं है, वो भी दिल का बहुत अच्छा इंसान था यार। धीरे धीरे करके समय बीतने लगता है, पर तभी एक रात कार्ल और सेबेस्टियन के डैड लूसी से मिलने के लिए उसके घर पर आते हैं। उनके हाथ में पियरे की जैकेट होती है और इसी जैकेट को सभी लोग ढूंढ रहे थे। दरअसल ये वही जैकेट थी जिसे पियरे लास्ट टाइम पहन कर गया था। सेबेस्टियन के डैड उसे बताते हैं कि ये जैकेट उन्हें अपने बेटे के रूम से मिली है और जब उन्होंने अपनी बेटी की गामन में डंडा डाला तब उसने जाकर सब कुछ सच सच बताया है कि तीनों फ्रेंड्स ने मिल करके पियरे के एल लगाए हैं। ये बात जैसे ही पुलिस को बताई जाती है, पुलिस तुरंत ही तीनों लौंडों को धर लेती है। अब हालांकि उन तीनों लौंडों की पलटा पलटा कर मारी तो जाएगी, पर दूसरी तरफ लूसी फिर भी दुखी होती है क्योंकि उसका भाई तो उसके पास से चला गया ना।
अब उसके पास बस एकमात्र ही सहारा होता है पॉल, जिसे वो जीवन भर मुट्ठल समझती थी, पर अब वो उसे सहारा दे रहा था। बेचारी लूसी इन सब चीजों से इतना दुखी हो जाती है कि वो अपने बच्चे को भी गिरा देती है और इसी के साथ ही कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों आपको कहानी कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताना। ऐसी ही और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग मूवीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।